किसी मुर्दे ने क्या खूब कहा है, जो लोग मेरी लास पर रोते हैं, अभी उठ जाओं तो जीने नहीं देंगे, जब घाव से खूण नहीं निकले तो समझ लेना कि वह घाव किसी अपने ने दिया है, रिस्ते भी नौकरी की तरह हो गये हैं, आज कल बहतर आफर मिलते ही बदल जाते हैं, यह हुआ दौर है साहब, जब इनसान गिरे तो हसी निकल जाती है, और मोबाइल गिरे तो जान निकल जाती है, जीती जी कौन करता है कदर किसी की, यह तो मौत है जो इनसान को अनमोल बना देती है, संभल कर चल अए नादान, यह इनसानों की बस्ती है, य और इंसान चाह कर भी किसी को गले नहीं लगा सकता। जिन्दगी के सबसे कड़बे सबक अक्सर मीठा बोलने बालों से ही सीखने को मिलते हैं। खुदगर्जी की वस्ती में एहसास भी एक गुनाह है। जिसे तैरना सिखाओ वही डुवाने को तैयार है। बड़ी अजीब सी कसमकस जिन्दगी में है। जूट बोलो तो रब नराज हो जाता है। और सच बोलो तो अपने नराज हो जाते है। गीता और कुरान कभी आपस में लड़ते नहीं हैं। और इनके लिए वही लड़ते हैं जो इनने कभी पढ़ते नहीं है। बेजान चीजों को बदनाम करने के तरीके कितने आसान होते हैं, लोग सुनते हैं बाते छुप छुप कर और कहते हैं कि दिवारों के भी कान होते हैं, पैसा कहता है मैं रोज नए रिस्ते तो बना लेता हूं, मगर पुराने और सचे रिस्ते बिगार देता हूं, दोस्तों, इंसान कभी भीड में नहीं खोता, इंसान खोता तब है जब वो अकेला होता है। बड़ी दुख की बात है, इस दुनिया में कोई किसी का हमदर्द नहीं होता। लास को समसान में रखकर अपने ही लोग पूछते हैं और कितना वक्त लगेगा। अपने पैरों पर खड़े हुए मर जाना घुटने टेक कर जीने से कहीं बहतर है। लोग चाहते हैं आप बहतर करें लेकिन वो कभी ये नहीं चाहते कि आप उनसे बहतर करें। गलती नीम की नहीं होती कि वो कड़बा है। खुदगरजी जीब की है कि उसे मीठा पसंद है। अगर काम्याब बनना है तो मंजिल पर नजर रखो दोस्त। कव्वे के टोकने से बाज कभी रुका नहीं करते। नीचे गिर के देखो कोई नहीं आएगा उठाने तुम्हें। जरा तुम उठकर तो देखो सवाएंगे तुम्हें गिराने। खूब सूरत चेहरा भी बुढ़ा हो जाता है ताकतवर जिस्म भी एक दिन ढल जाता है औहदा और पद भी एक दिन खत्म हो जाता है लेकिन एक अच्छा इंसान हमेशा अच्छा ही रहता है अकाल अगर अनाज की हो तो मानम मरता है किन्तु अकाल अगर संसकारों की हो तो मानवता मरती है हर इंसान में कोई न कोई परतिवा जरूर होती है लेकिन अक्सर लोग इसे दूसरे जैसा बनने में नश्ट कर देते है दोस्तों, खामुसी किसी इंसान की कमजोडी नहीं, उसका बड़पन होता है वरना जिसको सहना आता है, उसको कहना भी आता है जिसकी जैसे नियत वैसी कहानी रखता है कोई परिंदों के लिए बंदूग, तो कोई परिंदों के लिए पानी रखता है दुनिया के हर चीज छोकर खाने से तूट जाती है एक काम्याबी ही है दोस्तों जो ठोकर खाकर ही मिलती है अगर नियत अच्छी है तो नसीब कभी बुरा नहीं हो सकता पहार चटने वाला वेक्ती जुक कर चलता है और उतरने वाला अकड कर चलता है कोई अगर छुक कर चल रहा हो तो मतलब है कि वह उचाई पर जा रहा है और कोई अगर अकरकर चल रहा है तो मतलब नीचे जा रहा है अभिमान की ताकत फरिस्तों को भी सेतान बना देते हैं और नर्मता साधरन वेक्ति को भी फरिस्ता बना देता है जिसको जो कहना है कहने दो अपना क्या जाता है यह तो वक्त वक्त की बात है और वक्त सबका आता है दुआई मांगने से किसका भला होता है मिलता तो वही है जो हमने बोया होता है मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला कितना भी अपना क्यों न हो दिल से उतर जाता है इंसान सिर्फ एक ही बात से अकेला पड़ जाता है जब उसके अपने ही उसको गलत समझने लगते हैं दोस्तों कुछ रिस्ते भगबान खराब करते हैं ताकि हमारी जिन्दगी खराब न हो जो रिस्ता कम और गुरूर जादा रखे ऐसे लोगों को दिल से दोर ही रखो गलती बेसक भूल जाओ लेकिन सवक हमेसा याद रखो समय से जादा सिर्फ उन्हें रिस्तों की कदर करो जिन्वने इस समय पर आपका साथ दिया है मरने बाले पर रोने वाला अजार मिल जाएंगे मगर जो जिन्दा है उसे समझाने वाला एक भी नहीं मिलता नियत और सोच अच्छी होनी चाहिए बाते तो कोई भी अच्छी कर सकता है जब भी तूटो तो अकेले में तूटना दोस्तों क्योंकि यह दुनिया तमासा देखने में माहिर है कोई विश्वास तोड़े तो दिल से उसका धन्यबात करो क्योंकि यह वही लोग है जो सिखाते हैं कि विश्वास सोच समझ कर करना चाहिए बोलना तो सब जानते हैं पर कब और क्या बोलना है यह बहुत कम लोग जानते हैं करते हैं वो मेरी खामियों की बयां ऐसे खुद के किरदार में कि वह फरिस्दे हो जैसे सुन्दर हो या ना हो पर सब्दों को जरूर सुन्दर होना चाहिए क्योंकि लोग चेहरे भूल जाते हैं पर सब्दों को नहीं भूलते जूट भी कितना अजीब है ना खुद बोलो तो अच्छा लगता है और दूसरे बोले तो गुसा आ जाता है यादास्त का कमजोर होना भी इतनी बुरी बात नहीं बिचैन रहते हैं वो लोग जिने हर बात याद रहती है माबाप की नसियत सबको बुरी लगती है लेकिन माबाप की बसियत सबको अच्छे लगती है उड़ा देती हैं निंदे, कुछ जिमेदारियों घर की रात में, जागने वाला हर सक्स आसिक नहीं होता दोस्तों, बहुत दूर तक जाना परता है, सिर्फ ये जानने के लिए कि नजदी कौन है, दुनिया की सबसे सस्ती चीज है सला, एक से मांगो तो आपको हजार मिल अपने उम्र और पैसो पर कभी घमंड मत करना, क्योंकि जो चीजें गिनी जा सकती है, यकिनन वो खत्म हो जाती है, दिल लगाना है तो किताबों से लगाओ, अगर भेवफावी हुई तो काबिल बना कर छोड़ेगी, अंदाज से ना पिये किसे इंसान की हस्ती, ठेरे वे दर्या अकसर गहरे हुआ करते हैं, हमें अपनी जिन्दिगी में नाकारात्मक सोच को तुरंत बदल देना चाहिए, क्योंकि जब आपकी सोच साकारात्मक होगी, तभी आपको काम्यावी मिलना सुरू होगी, जिन्दिगी में ये माइने नहीं रखता, कि आपने को कितना जिया, बलकि माइने ये रखता है, कि आप जिन्दिगी में कितना खुश रहे हैं, मजबूत होने में मजा तब है, जब सारी दुनिया कमचोर करने पर तुली हो, जिन्दिगी में कभी आपको किसी चीज से डर लगे, तो उसे कभी अपने उपर हावी मत होने देना बलकि उस पर हमला करके उसे खत्म कर देना जो इंसान हार के डर से कभी आगे नहीं बढ़ता वो इंसान जिन्दिगी में कभी काम्याब नहीं हो सकता कभी कभी हम किसी के लिए इतना भी जरूरी नहीं होते जितना हम सोच लेते हैं हमें जिन्दिगी में कभी कुजरी बातों को नहीं सोचना चाहिए नहीं आने बाले कल के बारे में सोचकर परिसान होना चाहिए जो आज है बस उसी पल में खुश रहना चाहिए दोस्तों जीवन में अपने रहसी कभी किसी अन्य वैक्ति को नहीं बताना चाहिए क्योंकि यह आपके लिए भारी मुसीबत बन सकती है सारी उमर बस एकी सवक याद रखना दोस्ती और दुआ में बस नियत साफ रखना जीवन में कोई भी काम केबल तभी तक कठिल लगता है जब तक उसे करने के लिए आप कदम आगे नहीं बढ़ाते दोस्तों अपने जीवन में तब तक कमाओ जब तक के हर महेंगी चीज सस्ती ना लगने लगे दुनिया का सबसे मुस्किल काम है अपनों में अपनों को ढूने ला नदी के किनारी पर खरे रहने से नदी पार नहीं होती उसे पार करने के लिए उसके अंदर जाना पड़ता है जीवन में हमेशा इंतजार ही नहीं करना चाहिए क्योंकि मेरे दोस्त सही बक्त कभी आता नहीं उसे लाना पड़ता है कसूर तो बहुत किये हैं जिंदगी में पर सजा वहां मिली जहां बेकसूर थे जीवन में जो लोग आप से दूर होना चाहते हैं वो लोग सारा दोस्त हलात पर डाल देते हैं जिंदगी एक मिनट में नहीं बदलती पर एक मिनट सोच कर लिया गया फैसला आपकी पूरी जिंदगी बदल देती है मेरे सब्दों को इतना गौर से मत पढ़ा कीजिये जनाब थोड़ा कुछ भी याद रह गया तो मुझे भुला नहीं पाओगे इस जीवन में रूपियों की किमत कितना भी गिर जाए पर इतना कभी नहीं गिर सकती जितना इंसान खुद रूपियों के लिए गिरा लेता है अकर जीवन में जंग अपनों से हो तो हार जाना चाहिए क्योंकि जिंदगी में कुछ रिष्टे बहुत अनमूल होते हैं जो लोग अंदर से मर जाते हैं न अकसर वही दूसरों को जीना सिखाते हैं हमें अपनी जिंदगी जीतना सीखना चाहिए क्योंकि हम एक दीन मौत से तो हार ही जाएंगे जब भी जीवन में मुश्किल गड़ी आती है तो कायर पीछे हड़ जाता है और मेहनती डट जाता है ख्वाप तो सब मीठे देखे थे ताजूब है आखों का पानी खारा कैसे हो गिया किसी को उजार कर बसे तो क्या बसे और किसी को रुला कर हसे तो क्या हसे जिंदगी में एक बात तो तै है कि तै कुछ भी नहीं है रोह से जुरे रिस्तों पर फरिस्तों के पहरे होते है कोशिस कर लो जितना तोरने की यह और भी गहरे होते हैं दिवारे मेरे संग रोती रही और लोग समझे कि मकान कच्चा है खूब सूरत सी वो पल था पर क्या करें वो गल था मुझे इसलिए भी पसंद आते हैं सच बोलने वाले लोग क्योंकि वो खुद तूट जाते हैं मगर किसी का दिल नहीं तोड़ता है